दोस्तों आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपका अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो इस पर में हम बात करने वाले हैं Abu Dhabi T ten league का जो ट्वेल्थ मैच खेला जाने वाला है दोस्तों, Bangla Tigers versus Northern Warriors, ये दो टीम्स के बीच BT vs NW, ये दो टीम्स के बीच जो मैच खेला जाएगा उसके मैच प्रीव्यू स्टैट्स एनालिसिस के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों देखिए, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि इस मैच पर क्या होने वाला है, मैच कब होगा, यहाँ पर पिच रिपोर्ट, वेदर कंडीशन कैसा रहने वाला है, उसी के साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है यहाँ पर पिच रिपोर्ट कैसा रहने वाला है, पिच किस तरह से बिहेव करने वाला है, साथ में दोस्तों कौन से टाइप का बॉलर्स को यहाँ पर हेल्प मिलने वाला है, उसके साथ दोस्तों रन्स कितने बनते हैं, एवरेज स्कोर कितना रहता है, तो सारे के सारे बात हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके साथ दोस्तों लास्ट मैच परफॉर्मेंस कैसा रहा, स्पेशली दोनों टीम के जो टॉप टॉप परफॉर्मेंस थे उनके बारे में आपको बताऊंगा। उसी के साथ दोस्तों एंड में जाके हम एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए पूरी तरह से एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है, तो एंड तक पूरा देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैच की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। ये मैच होगी आज शाम को साढ़े पाँच बजे। दोस्तों आज तीन मैच है ये टी टेन लीग का। इसका जो पहला मैच होने वाला है ये ये है Bangla Tigers versus Northern Warriors, ये दो टीम्स के बीच जो मैच होगा ये पहला मैच होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये मैच होगा semi venue Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi में। तो जहाँ पर देखिए ग्राउंड की बात करें बहुत ही छोटा कर दिया गया है बाउंड्री डायमेंशंस। वैसे भी देखिए यूएई के अंदर सबसे बड़ा बाउंड्री का ग्राउंड यही है शेख जायद स्टेडियम। लेकिन दोस्तों यहाँ पर टी टेन जब से हो रहा है तो यहाँ पर सिक्सटी फाइव से लेकर सेवेंटी मीटर्स के आसपास पूरी तरह से बाउंड्रीज कर दिया गया है। यहाँ पर देखिए थोड़ा बहुत मीडियम पेसर जिनके पास थोड़ा सा कटा स्लोअर्स है, जैसे कि कल आपने देखा शेल्डन कॉटरेल कितना वेरिएशंस ला के पहले से ही विकेट्स निकालते जा रहा है। तो ऐसे ही कुछ जिन्होंने वेरिएशंस करेंगे उनको ही ज़्यादा से ज़्यादा विकेट्स मिलेंगे। जिन्होंने सिर्फ पेस और स्विंग या फिर दोस्तों जिन्होंने सिर्फ स्पिन डालेंगे यहाँ पर उनको विकेट नहीं मिलने वाला है और ज़्यादातर मार ही खा के जाते हैं। तो इसलिए दोस्तों जिनके पास थोड़ा सा ज़्यादा वेरिएशंस रहेगा उनको ही यहाँ पर अच्छे विकेट्स मिलने का चांसेस रहता है। तो दोस्तों रन्स की बात करें यहाँ पर 109 तक एवरेज स्कोर बन सकते हैं, मतलब 10 पॉइंट यहाँ पर समथिंग 9 का एवरेज स्कोर रहता है। तो इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पर बैटर्स को भी लेना है, साथ में दोस्तों बॉलर्स को भी आपको पिक करना चाहिए। तो दोस्तों देखिए अभी आपको लास्ट कुछ मैचेस के बारे में बताऊंगा। देखिए लास्ट जो मैच खेले वहाँ पर बांग्ला टाइगर्स ने एक मैच जीते, लास्ट चार मैचों में एक मैच जीते, लेकिन दोस्तों नॉर्दर्न वॉरियर्स लास्ट पाँच में से पाँच मैच हारे। तो दोस्तों ये एक चिंता की बात है कि नॉर्दर्न वॉरियर्स के रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, तो इसलिए आप यहाँ पर थोड़ा सा बांग्ला टाइगर्स के ऊपर बेस करके टीम बना सकते हो यहाँ पर, क्योंकि देखिए दोस्तों रिसेंट फॉर्म बहुत ही बड़ा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अब आपको बताऊंगा कि दोनों टीम की तरफ से लास्ट मैच परफॉर्मेंस कैसा था।
सबसे पहले आपको बताने वाला हूँ, यहाँ पर देखिए बांग्ला टाइगर्स की तरफ से दोस्तों लास्ट में जो परफॉर्मेंस की थी इफ्तिकार अहमद। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इफ्तिकार अहमद ने देखिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से लेके अभी तक परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा कर रहा है और 20 गेंदों में उनचास रन बनाए लास्ट मैचों में, बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस की थी। और इसी के साथ दोस्तों शकीब अल हसन ने बनाए पंद्रह रन। दोस्तों यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं शकीब अल हसन ने बनाए पंद्रह रन और इसके साथ करीम मंडल ने बनाए थे पंद्रह रन। तो दोस्तों इनको छोड़ के बाकी पर कोई भी उतना बढ़िया नहीं खेल पाए और रन स्कोर नहीं कर पाए। तो अभी बात करें कौन कौन से प्लेयर्स को विकेट मिली थी दोस्तों, चार प्लेयर्स को विकेट्स मिली थी एक एक करके। शकीब अल हसन एक विकेट निकाले थे, हसरंगा तो सॉरी यहाँ पर देखिए शकीब अल हसन एक विकेट निकाले थे और उसी के साथ रोहन मुस्तफ़ा जो कि एक बहुत ही अच्छे प्लेयर है, ऑलराउंडर है, यूएई टीम के लिए खेलते हैं, एक विकेट निकाले। और बाकी दोस्तों मथीसा पथिराना और बेनी हवेल, यहाँ पर देखिए दोनों पास ही है, इन्होंने इन दोनों ने एक विकेट निकाले। मथीसा पथिराना और बेनी हवेल इन दोनों ने एक एक करके विकेट निकाले। तो दोस्तों ये तो गई बांग्ला टाइगर्स की तरफ से बात। अभी आपको बताऊंगा लास्ट मैच पर नॉर्दर्न वॉरियर्स की टीम ने कैसे परफॉर्मेंस की थी, कौन कौन से प्लेयर यहाँ पर बेस्ट परफॉर्मेंस दिया था। तो दोस्तों देखिए एडम लीथ एक डिस्ट्रक्टिव ओपनर है इंग्लैंड का, लेकिन दोस्तों जब चलते हैं पावर प्ले के अंदर ही अच्छे खासे स्कोर पचास बनाकर जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आउट होना है तो ये दोस्तों पावर प्ले तो पावर प्ले तक नहीं जाएगा, पहला एक या दो ओवर के अंदर ही आउट होकर चले जाएंगे, वो दस से भी कम रन बना के, तो ऐसे भी होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखिए बाईस रन बनाए लास्ट मैच पर, ये एक अच्छी बात है। पूरी तरह से हीट और मिस टाइप प्लेयर है एडम लीथ, या आप इनको ऑब्वियसली ले सकते हो, क्योंकि दोस्तों देखिए टी टेन लीग में आपको उतना ज़्यादा स्मॉल लीग के ऊपर बेस नहीं करना है, आप चाहे तो ग्रैंड लीग के लिए अलग अलग कॉम्बिनेशन ऑब्वियसली बना सकते हो। अभी दोस्तों बात करें उस्मान खान तेरह रन किए थे लास्ट मैच पर, इसको छोड़ के बाकी यहाँ पर दोनों ही प्लेयर्स थोड़ा सा अच्छे स्कोर किए। एक तो यहाँ पर रोमन पवेल ने उनतीस रन बनाए, आ, उसके साथ दोस्तों सर्फन रदरफोर्ड ने चौदह रन की थी। तो इसको छोड़ के बाकी यहाँ पर कोई भी प्लेयर्स उतना अच्छा स्कोर नहीं कर पाए। और विकेट्स की बात करें थोड़ा सा, देखिए दोस्तों विकेट्स निकाले सिर्फ दो ही विकेट्स निकल पाए दूसरे टीम का, वो भी दो प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि है अभिमन्यु मिथुन, इन्होंने निकाले एक विकेट। और बाकी दोस्तों इसके साथ रायट एमरीट रात एमरी ने निकाले एक विकेट। तो पहला मैच में भी एक विकेट निकाले थे, दूसरे मैच में भी एक विकेट निकाला, तो एक कॉन्सिस्टेंसी के साथ विकेट निकाल रहा है, ये एक अच्छी बात है। तो दोस्तों ये कुछ रहा था नॉर्दर्न वॉरियर्स की तरफ से टीम की परफॉर्मेंस। तो अभी आपको यहाँ पर स्मॉल लीग का एक बेस्ट टीम बनाकर आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर देखिए जो लास्ट मैच नहीं खेले, लेकिन अगर खेले तो आपके लिए ये भी GL का अच्छा भी हो सकता है, ओपनर है, अच्छा खासा रन बना सकते हैं। और यासिर कलीम खेले थे लास्ट मैच, तो ये भी बहुत ही बड़ा प्लेयर है।
यूएई के लिए खेलते हैं या फिर टी टेन में भी बहुत ही अच्छे करते थे ओमान, दुबई टी टेन जब होते थे, अलग सा ये अबू धाबी टी टेन नहीं है, तो वहाँ पर भी बहुत ही अच्छी की थी। तो दोस्तों यहाँ पर बात करें हमारे टीम पर रहने वाले किन्नर लुइस। बाकी चले बैटिंग सेक्शन में, यहाँ पर देखिए एविन लुइस को हमने इस मैच पर पिक करने वाले हैं, साथ में दोस्तों एडम लीथ और उसी के साथ रहेगा हमारे टीम पर रबन पावेल, क्योंकि दोस्तों देखिए ये तीनों ही बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस कर रहा है। आप चाहो तो यहाँ पर कलिन मुंडो को भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन दोस्तों एक दूसरे टीम पर ट्राई कर लेना। यहाँ पर एक ही टीम में चार बैटर्स को लेके जाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, इसलिए दोस्तों हमने यहाँ पर तीन बैटर्स को लिया। हमने आपको हमेशा कहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा टी टेन लीग में आपको ऑलराउंडर्स लेना चाहिए, दोनों तरफ से आपको points देकर जा सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग। तो इसलिए दोस्तों हमने यहाँ पर भी देखिए, हमने यहाँ पर आज सिर्फ तीन बैटर्स को ही पिक किए। एक आ, आप चाहो तो यहाँ पर कलिन मुंडो को कोई दूसरे टीम के साथ जा सकते हो, तभी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर देखिए आप रमन पावेल के साथ यहाँ पर कलिन मुंडो को मार्च कर सकते हो, इनको ड्रॉप करके इनको ले सकते हो, या फिर दोस्तों एविन लुइस को ड्रॉप करके मुंडो के साथ जा सकते हो, अलग कॉम्बिनेशन बना सकते हो। दोस्तों देखिए यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें, शकीब अल हसन, बेन काटिंग, रोहन मुस्ताफा, ये तीनों फिलहाल हमारे टीम पर ऑलराउंडर सेक्शन पर रहने वाले हैं। बॉलिंग की बात करें दोस्तों, अभी देखिए हम यहाँ पर पिक करने वाले हैं बेनी हवेल, जिसको हमने हर एक मैच में लेता हूँ। जुनैद सिद्दीक रहने वाले हैं, उसके साथ दोस्तों यहाँ पर रेड एमरित रहेगा। और यहाँ पर दोस्तों अगर यहाँ पर ओएन पर्नेल या फिर मोहम्मद अमीर कोई भी खेले, इनमें से एक प्लेयर्स को हमने पिक कर लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर हमने फिलहाल पिक करने वाला है अभिमन्यु मिथुन को, जो इन्होंने लास्ट मैच पर विकेट निकाले। लेकिन दोस्तों हमने अगर कुछ भी चेंजेस करे तो वो आपको टेलीग्राम पर पता लग जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। सबसे बड़े जो कैप्टन के चॉइस दोस्तों रहने वाले हैं एविन लुइस, वाइस कैप्टन यहाँ पर हम बनाने वाले हैं। आप यहाँ पर देखिए बेनी हैल को हमने फिलहाल वाइस कैप्टन बनाएंगे, क्योंकि दोस्तों विकेट तो इनको मिलेगा ही मिलेगा, हो सकता है एक ही मिले, लेकिन दोस्तों वो ही बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि दोस्तों बेनी हॉल ऐसे एक बॉलर है जो कि हर एक मैच में लगभग विकेट निकालते हैं। तो एक बार दोस्तों टीम को सेव करके आपको प्रीव्यू दिखाएंगे, प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर देंगे। केनर लुइस रहेगा विकेट कीपिंग सेक्शन पर। बैटिंग चॉइसेस की बात करें Evin Lewis, Adam Lyth, Rovman Powell, तीनों यहाँ पर बेस्ट पिक रहेगा। और ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें दोस्तों शकीब अल हसन, बेन कटिंग, रोहन मुस्ताफा। और यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन पर देखिए अभिमन्यु मिथुन, रयत एमरित, बेनी हवेल, जुनैद सिद्दीकी, चार अच्छे बॉलिंग चॉइसेस। तो दोस्तों देखिए फिलहाल हमारा टीम का कैप्टन रहेगा एविन लुइस, वाइस कैप्टन रहने वाले बेनी हवेल। आप इस कमेंट्स के साथ GL पर ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए Rovman Powell, Kennar Lewis obviously, Shakib Al Hasan, Abhimanyu Mithun, Rayad Emrit, Junaid Siddiqui. दोस्तों ये छः सात प्लेयर्स जिनको हमने अभी आपको बताया, ये आपके लिए स्मॉल लीग के साथ साथ GL में भी बहुत ही बढ़िया चॉइस हो सकते हैं। आप ऑब्वियसली अलग अलग कॉम्बिनेशन में इनको लेके जा सकते हो। तो दोस्तों देखिए फिलहाल ये रहेगा आपके लिए एक स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम के लिए आप अभी के अभी हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, तो आप वहाँ पर जाइए, लिंक के ऊपर क्लिक करके हमारा telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों हमने आपको पहले बताना भूल गए कि आपको टेलीग्राम क्यों ज्वाइन करना है, क्योंकि दोस्तों फाइनल टीम्स हम telegram channel पर ही देते हैं। साथ ही साथ कोई भी मैच के रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट्स, वो सारे के सारे अपडेट्स हम टेलीग्राम पर ही शेयर करते हैं।
इसलिए दोस्तों आपको telegram channel ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप अभी जाकर telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। टॉस के बाद लाइनअप के बाद आपको वहाँ पर gl team के साथ साथ फाइनल SL team भी मिल जाएगी। दोस्तों अगर टाइम ज़्यादा रहे तभी आपको gl की टीम्स प्रॉपरली मिल जाएगा, नहीं तो दोस्तों फाइनल स्मॉल लीग की टीम तो मस्ट भी मिलेगा ही मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि सारे आने वाले सारे वीडियोस अब तक पहले मिल जाए। और दोस्तों एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. दोस्तों एक और एक बात इंपॉर्टेंट बात कि ये अबू धाबी T10 में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग खेलना है, स्मॉल लीग आपको उतना ज़्यादा नहीं खेलना है, क्योंकि दोस्तों T10 में अनप्रेडिक्टेबल थिंग होता है, बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं होता है, कभी भी किसको भेज दिया जाता है। तो इसलिए दोस्तों आपको थोड़ा सा यहाँ पर gl पर इन्वेस्ट ज़्यादा कर रखना पड़ेगा। तो दोस्तों thank you so much video देखने के लिए।